आज की कहानी का नाम है एक था हाजी, एक था नाजी। हाजी और नाजी अपने अपने ऊँटों पर सवार फलान गाँव जा रहे थे। रास्ते में रात हो गई और एक पेड़ के नीचे डेरा किया। हाजी ने ज़मीन पर बिस्तर बिछाकर नाजी को सुला दिया और पास ही ज़मीन को उंगलियों से कुरेदने लगा। नाजी ने पूछा, यह क्या कर रहा है? तो बोला, हुक्म, आप मालिक, मैं सेवक, मैं आपकी बराबरी में कैसे सो सकता हूँ? नाजी ने कहा, नाटक मत कर, चुपचाप सो जा। हाजी लेट गया। एक पहर रात बीत जाने पर नाजी ने कहा, हाजी, हुक्म, नींद नहीं आ रही? हुक्म, क्या सोच रहा है? हुक्म, सोच रहा हूँ कि बकरी खाती तो लंबा लंबा है, लेकिन उसकी मींगनी एकदम गोल गोल होती है, फ़र्स्ट क्लास। तो क्या पेट में उसके गोली बनाने की कोई मशीन लगी होती है? फालतू बात मत सोच, सो जा। हाजी चुप हो गया। एक पहर रात और बीती। नींद न हाजी को आई, न नाजी को। नाजी ने पूछा, हाजी रे, हुक्म, सो गया? नहीं हुक्म। क्यों नींद नहीं आ रही? हाँ हुक्म। क्या सोच रहा है? हुक्म, सोच रहा हूँ कि नदी में पानी इधर से आता है हड हड और उधर चला जाता है। तो क्या बात है? कोई आदमी उधर से धक्का देता है और कोई आदमी इधर से खींचता है। फालतू बात नहीं सोचनी, सो जा। हाजी चुप हो गया। एक पहर रात और बीती। नींद न हाजी को आई, न नाजी को। नाजी ने फिर पूछा, हाजी रे, हुक्म, सो गया? सो गया होता तो बोलता कैसे हुक्म? नींद नहीं आ रही? हुक्म, क्या सोच रहा है? हुक्म, सोच रहा हूँ कि मेरी तो मैं उठा लूँगा, आपकी कौन उठाएगा? क्या? लादी। नाजी ने झटके से उठकर चारों तरफ़ देखा, रात को दोनों ऊँट खुले रह गए थे, ऊँट भाग गए थे और उनकी लादियाँ पड़ी रह गई थी।
हाजी नाजी का यह किस्सा स्वयं प्रकाश जी ने लिखा है और यह किस्सा चकमक पत्रिका में छपा था। और चकमक पत्रिका का बहुत बहुत धन्यवाद। और आज इस किस्से को अनुपमा ने सुनाया है, तो अनुपमा का भी बहुत बहुत शुक्रिया।